आखों के सिवा दुनिया में दुनिया युसे की जमाना युसे की रही गली मेरी माँ सुनेरी गोठे दिल तेरा दिवान है सनौ दिल के शेहनशा और महान गायक मुहम्मद रफी सहाब ने अपने करीब 40 साल के फिल्मे करियर में हिंदी समेट अनेक भाशाओं में करीब 26 हजार गीता है रफी सहाब जब फिल्मों में गाने लगे तो उनके आने से फिल्म गायकी का तरीका ही बदल गया जहां पहले हर हीरो के लिए अलग-अलग गायक होते थे और हर गायक की एक ही खासियत होती थी वहीं रफी सहाब ऐसे गायक थे जो हर तरह के गाने गा सकते थे और हर हीरो पर उनकी आवाज फिट बेट दी थी इन गीतों से जहां रफी सहाब को दर्शकों और श्रोताओं का बे इंतिहाँ प्यार मिला वहीं खूब दौलत और शोहरत भी हासिल हुई आज एक ऐसे ही संगीतकार की कहानी पैश है जिसके लिए गाते हुए रफी सहाब ने कहा था कि तुम बस ऐसे ही गाने बनाते रहो पैसे की फिक्र मत करो दोस्तों महान गायक और उससे भी बढ़कर महान इंसान मुहम्मद रफी ने करीब 40 साल तक हिंदी फिल्मों में गाईकी की दुनिया पर राच किया लेकिन वो ना कभी शोहरत के पीछे भागे और ना कभी रुपियों पेसों का लालच किया उन्होंने हजारों ऐसे लाजवाब गीत गाये जिने सुनकर आज भी हमारा दिन बन जाता है उनकी मीठी आवाज जिसे कानों में रस खोलती है दिल में एक आजपसी हलचल पेदा हो जाती है चाहे कोई रोमांटिक घटना हो दुखद अउसर हो देश भक्ती या धार्मिक कारिक्रम हो उनके दिल को छुलेने वाले गाने ज़रूरी है रखी सहाब को इस दुनिया से गुजरे चार से जादा दशक हो गए लेकिन उन जैसा कोई दूसरा गायक नहीं आया दुनिया से चले जाने की इतने लंबे अर्से के बाद भी वो अपने चाहने वालों के दिलों पर राज करते हैं वो जितने महान गायक थे उतने ही नेक दिल इनसान भी थे वो अपने गाने की फीज के लिए कभी भी बात नहीं करते थे संगीतकार खुद ही उनकी फीज बढ़ा दिया करते थे लेकिन जिन संगीतकार की आर्थिक खेसियत उनकी फीज देने लायक नहीं होती थी रफी साप उनके लिए भी गाने में संकोच नहीं करते थे ऐसे ही एक संगीतकार थे सी अर्जुन उनका पूरा नाम था अर्जुन परवानन्चंदनानी सी अर्जुन का नाम तो जाद अतर लोगों को याद नहीं होगा लेकिन आपने ये गाने जरूर सुने होंगे जैसंतोशिमा शोले के साथ ही रिलेज हुई थी शोले में बड़े स्टार्स थे बड़ा बज़ट था लेकिन जैसंतोशिमा में ना जाने पहचाने एक्टर थे ना इसका बज़ट था लेकिन इन ही गानों की बदोलत जैसंतोशिमा ने कमाई और लोगप्रेता में शोले को बड़ाबरी की टक्र दी जिस तरह शोले के डायलोग लोग प्री हुए थे उसी तरह जय संतोशिमा के गीत आज स्टक लोग प्री हैं लेकिन ये फिल्मी दुनिया कर ना जाने कौन सा पेमाना है कि इतना अच्छा संगीत देने वाले को कभी एक रेट का संगितकार नहीं माना गया जिससे उन्हें मजबूरी में B.A.C. ग्रेट की फिल्मों में संगीत देना पड़ा ये फिल्में भले ही ना चली हो लेकिन आज भी सी अरजुन के गीतों की वज़े से इन फिल्मों को जाना जाता है सी अरजुन पाकिस्तान के कराची में 1933 में पैदा हुए थे और अपनी पारिवारिक विरासत के कारण संगीत के दुनिया में आ गए उन्होंने आजादी के पहले संगीतकार बुलो सीरानी के लिए काम किया सिंधी भाषा की पहली फिल्म अबाना में संगीत दिया अबाना साधना की भी पहली फिल्म थी लेकिन वो कभी फिल्मी दुनिया की राजनीती सीख नहीं पाए और पीछे रह गए मगर रफी सहाब को इससे क्या फर्क पड़ता था वो कभी किसी संगीतकार के केम्प में नहीं रहे उन्होंने जितना काम बड़े और मशूर संगीतकारों के लिए किया उतना ही काम कम लोगपरी या नए संगीतकारों के लिए भी किया उनकी इस दरियादिली के कारण एक बार ओपी नएर ने उनसे पूछा भी था क्या आपको नए संगीतकार भी उतना ही पैसा देते हैं जितना लोगपरी संगीतकार तो रफी सहाब बोले जब वो कहते हैं कि इस गीत को गा दीजिए इसमें आपकी आवाज की जरूरत है तो मैं उनसे पैसे की बात नहीं करता मेरे लिए क्या यही कम है कि वो मुझे याद करते हैं इसलिए जब सी अरजुन ने संकोच करते हैं उनसे यह गाना गाने की गुजारिश की तो रफी सहाब ने इनकार नहीं किया यह गाना बनने की कहानी भी दिल्चस्प है जो सी अरजुन ने रेडियो कारिकरम में अमीन सयानी को बताई थी उन्होंने कहा कि एक दिन हम यानी मैं और इन्दीवर रिकॉर्डिंग के बाद बेस्ट बस से लोट रहे थे बस में खूब सवारी थी लेकिन हम दोनों को सीट मिल गई और हम पास पास बेट गए दो या तीन स्टेशनों के बाद एक बेहत खुबसूरत लड़की उस बस में चड़ी और हमारे पास खाली जगा देखकर खड़ी हो गई इंदीवर बार-बार उसकी ओर देख रहा था चार-पांच मिनिट के बाद इंदीवर ने मुझसे खड़े होने को कहा और उस लड़की को सीट देने के लिए कहा थोड़ी जीज़क के बाद मैंने अपनी सीट उसे दे दी वो करीब आधे घंटे तक साथ में सफर करती रही लेकिन मुझे हेरानी हुई कि इस दौरान इंदीवर ने उससे एक बार भी बात नहीं की जब उतर गई तो मैंने इंदीवर से पूछा कि तुमने उससे बात क्यों नहीं की तो इंदीवर बोले कि जब मेरा घर आएगा तब बताऊगा अपने इस्टोपेश पर उतर कर हम गर पहुंच गए तो इंदीवर ने कहा माई डियर अर्जुन उसे अपने सीड देने और मेरे बगल में बैठाने के लिए धन्यवाद जब वो लड़की बस में खड़ी थी और फिर मेरे बगल में आकर बेट गई तो मैंने कुछ पंक्तियां सोची थी यह पंक्तियां थी पा तक हम ये धुन बनाते रहें ये गाना बलराज साहनी जगदीप और अमिता के रोल वाली फिल्म पुनर मिलन में फिल्म आया गया जो 1964 में रिलीज हुई एक ब्लेक और वाइट फिल्म थी सी अरजुन ने एक इंटर्विव में बताया था कि वो चाहते थे कि ये गीत रफी साहब गाएं लेकिन फिल्म का बजट कम था इसलिए जिजगते वे वो रफी साहब के घर के बाहर जाकर खड़े हो गए जब रफी साहब बाहर आए तो मैंने उन्हें बताया कि मैं संगीत मत करो और इसी क्वालिटी का काम करते रहो धन्य थे रफी साहब और धन्य थे सी अरजुन जे से संगीतकार जिनोंने हमें इस शांदार गजल की सोगात दी इस पेशकेश में इतना ही दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद झाल सकत भी सुधन पर रहाद भी संग्साल स्थत-व्यजवाद झाल सकितो बहुत बहुत ःं हो सुध खिख गर दो फ। झाल झाल